आज हम बात करेंगे इस वीडियो में कि FIS ने किस तरीके से लाश्ट कॉर्टर पे अपनी होल्डिंग बढ़ाई है किन कमपनीज में देखें तो SBI Life, UPL, HINDALCO, Power Grid और Tata Steel ये 5 कमपनीजों में FIS ने मेजर होल्डिंग अपनी बढ़ाई है हम दो समझने के कोशिश करेंगे इस वीडियो में कि कहाँ पे उनका प्राइज है अभी और कहाँ पे उनके प्राइज जा सकते है फ्यूचर में क्योंकि जो FIS का investment होता है वो एक महीने दो महीने के लिए नहीं होता वो long time investment करते है और quarterly quarterly basis पे हमको पता चलता है कि वो कौन से stocks पे अपना ज्यादा focus कर रहे है कौन से sector में वो ज्यादा पैसे डाल रहे है अगर हम लोग देखें तो इस last quarter में जो भी उन्होंने पैसे investment की है इंडिया में ज्यादा करके उन्होंने steel company में investment किया और steel का हम लोग बूम देख सकते है किस सरी किस से रहा नमस्कार मैं जीत सिंग स्वागत करता आपके चैनल ठाहुर का अपड़ल में charts की health से हम समझने की कोशिश करते है कि FIS ने जो जो stocks में अपने position बनाई है उनके targets क्या हो सकते है आईए हम जानते है हम समझने की कोशिश करते है कि जिसमें FIS अपनी holding बढ़ाई है उसका target क्या हो सकते है सबसे पहले देखे तो SBI life हम लोग देख रहे है SBI life में सबसे पहले जो FIS की holding थी 26.99% और अभी उसने 3.52% डिसेंबर से अगर compare करें इस quarter में March 21 के उन्होंने बढ़ाया हुआ है 30.51 कर लिया है चार्ट से अगर हम लोग देखें तो चार्ट पे properly up trending है यह देख सकते हैं monthly चार्ट पे weekly चार्ट पे properly up trending है यह देख सकते हैं यहां से एक higher low higher highs बनाता हुआ प्रॉपर्ली इस एस वे लाइफ का चार्ट जा रहा है अगर डेली केंडल पे देखें तो डेली केंडल पे थोड़ा सा सपोर्ट जोन में ट्रेट कर रहा है हां पर लोग कर सकते हैं और जिस तरीके से लगता है यह बहुत ही बहतरीन जगह है बढ़ प्रॉपर टार्ट करें ऑगार रिटेल इन्वेस्टर तो सबसे पहला टार्गेट हो एक हजार 50 का है मगर लॉग टम की साफ से देखें एक साल की टार्गेट के अगर बात करें सच्छी से की एक साल क्या हो सकता अगर उन्हों बड़ी टाइम फ्रेम में देखें आप एक buying opportunity लगती है SBI life में हम लोग कभी और discuss करेंगे कि उसका performance क्या रहा आने वाले आगे उसके बाद अगर देखें तो United fast for us limited UPL UPL में भी FIs ने अपनी investment बढ़ाई है अगर compare करें और UPL के shares देख सकते हैं UPL nifty 50 का share है 0.63% का वेटेज रखता है nifty 50 में monthly basis पे देखें तो बहुत ही शांदार चार्ट continue up trending बढ़ रहा है अगर मोग share holding pattern की बात करें कि क्या change हुआ है तो यह देख सकते हैं इसके पहले वाले quarter में FIs का जो investment of 35.35% का दहा अभी यह 37.83% हो गया है UPL ने अपने debt को भी कम किया है बाद में promoter प्लेज रखी थी अपनी holding उसको भी free की है बहुत सी चीजे UPL में देखने के लिम को मिला है अगर मोग charge के help से देखें तो प्रॉपर ली एक up trending है मतब लास्ट आप सिर्फ यह देख सकते हैं कि सिर्फ में में मन्त में UPL ने 34% का return दिया है single month में उसी तरीके से weekly basis में देखे लास्ट वीक में 4% प्लस था प्रॉपरली अप्रेंडिंग है यह देख सकते हैं lifetime high से भी उपर trade कर रहा है UPL का share lifetime high यह देख सकते हैं इसके पहले था वह 709 और अभी 837 पर आज भी अब सेड में closing दी है अगर लॉंग टम के साफ से एक target की बात करें कि कम से कम एक साल में क्या target हो सकता है यहां पर यह चेक कर सकते हैं UPL के share में कि यह हमको 1000 तक होता हुआ दिख रहा है वह तो बहुत पहले हो जाएगा उसके बात का भी टार्गेट है कि पंदस हो भी हो हुगाुटा है कि यूपयल का share वहांत थक बहुत सकता है उसके बाद दैखे तो हेंडाल को हेंडाल को में भी अपनी holding बढ़ाई है अभी वह कितना है फईन कि परफॉर्मेंस क्या है और वो कहां तक जा सकता है ऑफ इन्डाल को यहां पर चेक करें तो सही से कि क्या टार्गेट हो सकता है वो टार्गेट प्रॉपरली अचीव कर लिया है 407 रुपे का यहां पर एक अपोचेंटी मैं तो नहीं कहूंगा कि इस भाव पर एज रिटेल इन्डाल को बाई करना चाहिए उसके बाद देखें तो टाटा इस्टील टाटा इस्टील का अब अभी क्या होल्डिंग लिए है यहां पर यहां पर यह नेट चेंज अंचेंज दिखा रहे हैं मगर अगर हम लोग सई से देखें तो इसमें भी चेंज हुआ है प्रमोटर होल्डिंग वह हम आपको अपडेट कर सकते हैं उसके बाद अगर देखें तो चार्ट अगर देखें टाटा स्टील का कि टाटा स्टील कहां जा सकता है टाटा स्टील भी एक प्रॉपर्ली अप्रेंडिंग है और बहुत बहतरीन तरीके से टाटा स्टील ने भी लाइफ टेम हाई बना यह require चैनल सकते हैं उसके बाद अगर देखें तो पाचवा ये फावर्ड ग्रीट heavens है है क्या है पावर ग्रीट घखंब fender का अपडेट नहीं है मार्केट मोजो के जो बीकैने याओब ऑर क्रणे कि वह बड़ा है व 1.65 परटेंट से पहले था है है तूल तूसिक्स सेवन फोर अभी है 2834 अगर नोग शेर्स पर देखें कि पावर ग्रिट का जो प्रॉफॉर्मेंस है वो कैसे आगे हो सकता है बाइंग सेलिंग कहां पर जा सकता है पाउर पाउर ग्रिट का शेर्स और समझने कोशिश करते हैं चार्ट पर और कॉर्परेश यहां पर चेक करें तो यह भाव एक बाइंग का है यहां कर सकते हैं एक साल के लिए definitely अब लोग करें लिसे अपफर ईपनचेशन होगा मेरा कि हम लोग अगर और पावड को ऑॉइड करे सबसे पहले सब्सक्राइब यह मतलब ज्यादा बहतर है इस भाव पर बाइंग करने के लिए उप्याइब अभी 1000 रुबिस तक जा सकता है यूपिल जो आज का प्राइज एक ठाटी सेवन है तो वहां पर अपर देख सकते हैं इस वीडियो को ज़रूर अपने फ्रेंड और ल देखा यूपिल में भी देखा तो जरूर इस वीडियो को आप शेर करें कमेंट करें लाइक करें नमस्कार